इस वीडियो पे हम थाउजेंड लाइक का टारगेट रख रहे हैं। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हैं? आज की वीडियो जैसे कि financial management के जो एग्ज़ाम्स हैं वो मान के चलो आ ही गए हैं, तो इस एग्ज़ाम को हमने एक प्लेज कह लो और एक ऐसा सिस्टम तैयार करने की कोशिश करी है कि जिस स्टूडेंट ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा, कुछ भी, वो भी अगर पढ़ना स्टार्ट करेगा तो हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवरेज होगा। हंड्रेड परसेंट थर्टी डे के अंदर पूरा का पूरा सिलेबस, इंक्लूडिंग ऑल बुक के क्वेश्चंस, इंक्लूडिंग ऑल एग्जाम के क्वेश्चंस, सारी चीजें करने वाले हैं। हम कैसे पढ़ेंगे और पढ़ने का क्या तरीका रहेगा उसके ऊपर एक बार आज के वीडियो में डिटेल डिस्कशन करेंगे। कौन सा यूनिट कितने मार्क्स का आएगा, कौन से चैप्टर्स हमें पहले करने हैं, तो एक बार वो थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है बट आपको पूरी इंफॉर्मेशन दी जाएगी। तो तीस घंटे में फुल, और वो भी फास्ट ट्रैक या फिर बहुत छोड़ के नहीं, डिटेल सिलेबस की बात कर रहा हूं मैं, है ना, पूरा डिटेल सिलेबस की बात कर रहा हूं। तो चलिए सबसे पहले हमारे पास कौन सा यूनिट कितने नंबर का है एक बार पहले ये देख लिया जाए। अगर मैं बात करता हूं आपसे तो जो हमारा financial management है ना, जो हमारा financial management है दैट इज एफएम, हर एक बुक के अंदर ना, हर एक सब्जेक्ट में, बाकी मैं अभी सिर्फ और सिर्फ इसकी बात करूंगा। हमारे यूनिट पता है कितने हैं? यूनिट पांच यूनिट है। और मैं ऐसा नहीं कह रहा कि और वाले क्वेश्चन छोड़ देंगे, पूरे के पूरे पांच यूनिट डिटेल, लेकिन कुछ बातों को मेरे साथ प्रॉमिस करना होगा और उसके अकॉर्डिंगली आपको लेके चलना होगा। <clears throat> और मैं आपसे बहुत बड़ी चीज नहीं मांगने वाला, मात्र दिन का एक घंटा लेना चाहता हूं मैं, सिर्फ वन आवर, मुझे एक घंटे दे दीजिए दिन में, पूरा सिलेबस मैं करा दूंगा। इसमें संडे मंडे कोई नहीं चलेगा, सिर्फ वन आवर चाहिए मुझे ओनली और नथिंग, इससे ज्यादा नहीं। उसी में आपका रिवाइज है, उसी में आपका प्रैक्टिस है, सब चीज उसी में, बस मुझे वन आवर इस सब्जेक्ट के लिए देना होगा आपको। सर हमारे पास देखिए टोटल ना थर्टीन चैप्टर है, <clears throat> टोटल हमारे पास थर्टीन चैप्टर है, दैट इज यूनिट नंबर वन।
हर एक यूनिट <clears throat> अपने आप में मान के चलो, अगर semester 3 का स्टूडेंट है तो पेपर 90 का आएगा, अगर semester 5 का स्टूडेंट है तो ये हमारा 75 का आएगा, राइट। अब इसके अंदर देखो, देखना थ्योरी ये आपका 15 मार्क्स का आना फिक्स है, फर्स्ट क्वेश्चन आएगा 15 मार्क्स का। टाइम वैल्यू ऑफ मनी ये इसके और में पूछा जाएगा, ठीक है, 15 मार्क्स का यूनिट है। हम्म। और हम हर किसी का टाइम विद प्रूफ मैं लिखने वाला हूं, जो मैंने इतने टाइम से एनालिसिस किया और बहुत टाइम लगा है। आप सीरियसली मानोगे तो हर चीज को करना, एक एक बारीक से मैंने सारी चीजों को देखा है, फिर मैंने कंक्लूजन किया। अगर मैं टाइम वैल्यू ऑफ मनी कहूं तो सर पता है कितने आवर में खत्म हो जाएंगे? 2 आवर में, सिर्फ 2 घंटे में। थ्योरी ये चैप्टर आपका 1.5 आवर, ठीक है। और यूनिट नंबर 1 आपका 15 नंबर का आएगा, अगर semester 3 का बच्चा है तो उसमें 18 नंबर का आएगा। बस ये चेंजेस होने वाला है। सर यूनिट नंबर 2 सबसे बड़ा यूनिट है और इसमें से भी 15 मार्क्स या 18 नंबर का पूछा जाएगा। पहले कौन सा चैप्टर करना चाहिए हम बाद में करेंगे, पहले हमारे पास टोटल टाइम जो मैंने लिखा है, जो थंबनेल देख के आए हो, क्या एक्चुअल ये हम कर पा रहे हैं या सिर्फ थंबनेल लगा दिया है, वो चीजें पहले हम प्रूव कर लेते हैं। सर इसके लिए मैक्स टू मैक्स ना मुझे 10 आवर चाहिए, 10 आवर चाहिए मैक्स टू मैक्स, मुझे 10 घंटे चाहिए इस चैप्टर के लिए। सर बाकी चैप्टर के अपने अलग-अलग हैं, जैसे लीवरेज मैं 4 आवर में कंप्लीट कराऊंगा, कॉस्ट ऑफ कैपिटल मुझे अप्रॉक्स 5 आवर चाहिए। आप टाइम भी गिन लीजिएगा, मैं डिटेल की बात कर रहा हूं, इन डिटेल। डिटेल का मतलब each and every questions book का, मेरे पास अभी बुक नहीं है, चाहे जितने भी क्वेश्चंस है बुक के अंदर, जितने भी कॉन्सेप्ट है, सबको कवर करने की बात कर रहा हूं। ऐसा नहीं कि इसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे। ईबीआईटी ले लीजिए आप, चलिए मैं शीट जो मैंने बनाया वही दिखा देता हूं, आप देखेंगे <clears throat> ये रहा, मैंने एक शीट प्रिपेयर किया है आप सभी के लिए financial management. जो बच्चे हमारे कोर्स में हैं उनको भी अभी तक इनफैक्ट ये शीट नहीं दिया गया है, आज सभी स्टूडेंट को मिल जाएगा। अब सर देखिए, जैसे लीवरेज चैप्टर है, क्लास 1 में बेसिक कंसेप्ट करवाया गया है और एक कुछ बेसिक क्वेश्चन।
सर इस क्लास को हमने 76 मिनट्स लिए हैं, ठीक है। इसके बाद क्लास नंबर टू में हमने क्वेश्चन वन, टू और थ्री करवाया है। क्वेश्चन नंबर वन में मैंने 17 मिनट्स लिए हैं, क्वेश्चन नंबर टू में मैंने 26 मिनट्स लिए हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री में मैंने 15 मिनट्स लिए हैं और तीनों पे स्टार लगा दिया कि ये क्वेश्चन तीनों इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। सर जब क्लास नंबर थ्री आया तो क्वेश्चन फाइव, सेवन और एट कराया गया, ठीक है। सर ऑनर्स में भी क्वेश्चंस है, प्रोग्राम में भी है, दोनों के क्वेश्चंस के हमने ये भी डाल दिए कि सर प्रोग्राम के बुक के हैं। जो बुक पूरे कॉलेज में लगाया गया है हम पूरा का पूरा टोटल उसी बुक के हिसाब से बात कर रहे हैं। अब सर इसमें 14 मिनट स्टार लगा हुआ है। ये क्लास नंबर फोर में कॉन्सेप्ट देखिए, टाइटल भी डाला है ताकि बच्चा कर पाए। 12, 13, 14, 15, 16 देख रहे हैं लाइन बारी से क्वेश्चन है। अब बोलोगे सर फाइव के बाद सिक्स तो मिसिंग है, इसमें कुछ क्वेश्चन एग्जैक्टली सिमिलर है, उसको छोड़ दिया आप प्रैक्टिस करने के लिए। सारे क्वेश्चन कराए गए और सभी के टाइम आप देखोगे मैंने ये भी बता दिया कि टोटल 44.43 आवर्स लगेंगे इसमें पूरे करने में, जिसमें से आप देखेंगे कि कुछ एक क्वेश्चन तो देखिए कैसा है, कुछ एक क्वेश्चंस की बात करूं तो जैसे इस पे स्टार नहीं लगाया हुआ, ठीक है ना, तो काफी सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जैसे इस पे स्टार नहीं लगाया हुआ, तो ये टाइम हमारा देखिए सीधा सीधा आधा घंटा रिड्यूस हो जाएगा, लगभग लगभग बारह बारह चौबीस मिनट, यानी हाफ एन आवर रिड्यूस हो जाएगा। ये जो टाइम दिए जा रहे हैं four point three, four point four three, ये वो टाइम है सर जिसके अंदर आपके सारे क्वेश्चंस होंगे। और अभी मैं एक और टाइम बताऊं तो जिस पे स्टार लगे हैं वो इंपॉर्टेंट है। तो जो बच्चा कोई जॉब कर रहा हो, कोई अदर एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो, तो पहली बात एक घंटा मुझे दीजिए, मैं पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस करवाऊंगा। और साथ के साथ आपके लिए जिन बच्चों के पास कुछ शॉर्ट टाइम है, देखिए किसकी प्रॉब्लम क्या है वो मैं नहीं जान सकता, उनके लिए हमने स्टार भी लगा दिए हैं। और स्टार लगाने का भी मतलब है कि जिस क्वेश्चन पे हमने स्टार नहीं लगाए ना, इसका मतलब वो सेम टॉपिक पहले ही कवर हो चुका है, वो जस्ट एक प्रैक्टिस पर्पस के लिए है। सर डाउट आया तो अब मैं सारे के सारे क्वेश्चंस कर रहा हूं ए टू जेड, निकाल लो आप डाउट कहां से आएगा आपका। सारे क्वेश्चन एक एक करके बोर्ड पे कराए हैं, डाउट निकाल लो। मैं एक बार वीडियो भी दिखा देता हूं, लीवरेज का है ना, आप देखिए लीवरेज चैप्टर पे आ जाते हैं, चलिए लीवरेज चैप्टर पे आ जाते हैं। ये देखिए लीवरेज चैप्टर है ना, पहली क्लास देखिए, ये मैंने financial management का लीवरेज चैप्टर ओपन किया हुआ है। पहली क्लास कितने का है, वन आवर वन सिक्स। इसके अंदर कॉन्सेप्ट है वन आवर वन सिक्स कितने होते हैं, सेवेंटी सिक्स मिनट। अगर आप देख पा रहे हो तो वन आवर वन सिक्स यानी सेवेंटी सिक्स मिनट्स। मैं थोड़ा सा जूम कर दूं इसको, भैया जूम कहां से होता है ये, अच्छा ये यहीं से हो जाएगा जूम, तो देख सकते हैं आप।
ठीक है, 76 मिनट्स। और मेरे एक्सेल शीट पे भी देखिए सेम एग्जैक्टली 76 मिनट्स मिलेगा आपको। इसके बाद आ जाते हैं सर ये दूसरी क्लास में, सर दूसरी क्लास में आ जाते हैं दूसरी क्लास, और साथ के साथ देखिए पीडीएफ नोट्स भी। दूसरी क्लास में 4 वीडियो हैं। अब देखिए क्वेश्चन टू ए कराया गया है, क्वेश्चन टू बी कराया गया है, मतलब सेकंड पार्ट है, क्लास नंबर 2 में कराया था मैंने रेगुलर में। ये सारा का सारा आपका रिकॉर्डेड है और कुछ लाइव भी है। ये देखिए ये करवाया है, यानी आप इसमें देखेंगे कितने क्लासेस में कितने हो गए। और जीरो टू क्लास ओवरव्यू, ये ओवरव्यू भी है जिसको हम काउंट नहीं करेंगे। जैसे हम पहली क्लास करवाते हैं तो सेकंड में जाते हैं ना, तो पिछली क्लास को जरूर रिवाइज कराते हैं ताकि आपका अच्छे से हो पाए। इसके साथ साथ देखिए ये 17 मिनट का, देखिए टू ए सत्रह मिनट का, मेरे एक्सेल शीट पे भी देखिए टू ए सत्रह मिनट का देख रहे हैं। इसके बाद देखिए टू बी छब्बीस मिनट का है, स्टार यहां भी लगा हुआ है और बाहर भी लगाया हुआ है। तो टू बी आपका है देखिए 26 मिनट का, तीसरा क्वेश्चन 15 मिनट का है। आप देखिए थर्ड क्वेश्चन का ड्यूरेशन 15 मिनट, कुछ सेकंड्स को तो नहीं काउंट किया हमने। इसी तरीके से आप आएंगे जैसे कि फॉर एग्जांपल फर्स्ट क्लास हो गया, सेकंड क्लास हो गया। अब आप जैसे ही कंटेंट में आएंगे थर्ड क्लास में 3 वीडियो है, एक फाइल है और इन सभी। और दूसरी बात देखिए मेन, देखिए थ्री ए फोर्टीन मिनट्स का है और थ्री बी उन्नीस, फोर्टीन और उन्नीस याद रखिएगा, मैच कर लीजिए। देखिए थ्री ए आपका फोर्टीन मिनट्स और उन्नीस मिनट्स। तो इतना हमने कोशिश किया है कि बच्चा एक बार अगर मेरे कहने से 1 आवर मुझे दे दे तो 100% मैं कहता हूं मैं पास नहीं कराऊंगा। मैं 9 आपका पॉइंट, जो भी आपका क्रेडिट पॉइंट्स होते हैं 9 सीजीपी से इस, इसमें 9 से मैं ओ दिलाऊंगा आपको, ए भी नहीं बात कर रहा मैं, आपको आउटस्टैंडिंग इसमें मैं दिलवाऊंगा, लेकिन बशर्ते मुझे 1 आवर देना होगा आपको डेली का, ठीक है। तो इसी तरीके से सारे चैप्टर्स हैं, आप देखेंगे कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, जैसा कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल 6.6, अ, 6 घंटे के अंदर कंप्लीट हो रहा है। इसी के साथ साथ देखेंगे तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल के बाद ईबीआईटी एनालिसिस है, 3.7 में खत्म हो रहा है। सर वैल्यू ऑफ फर्म देखेंगे तो सर 3.39 आवर्स में खत्म हो रहा है। वैल्यू ऑफ फर्म के बाद डिविडेंड पॉलिसी देखेंगे सर 3 घंटे में डिविडेंड पॉलिसी खत्म हो रहा है। वर्किंग कैपिटल देखेंगे सर 2 घंटे में। और ये मैं ये नहीं कह रहा, आप देखिए कॉन्सेप्ट भी है पूरा, पूरा डिटेल वीडियो है और साथ के साथ सारे इलस्ट्रेशन जितने भी क्वेश्चंस हैं बुक के अंदर सारे सॉल्यूशन। आप ऑपरेटिंग साइकिल देखेंगे मात्र 1.5 घंटे में। कई बार हम कहते थे कि इसमें आपके 3 घंटे लग जाएंगे, इसमें 4 घंटे लग जाएंगे, तो बच्चा सोचता था। अब तो मैं एक्यूरेट डिजिट बता रहा हूं कि इतने आवर लगेंगे, आप कर लीजिए, ठीक है ना। लेकिन क्रेडिट पॉलिसी देखिए 2.48 आवर लग गया। इन्वेंट्री देखिए सिर्फ 1.5 घंटे में। कैश मैनेजमेंट थोड़ा लंबा था 5, कैपिटल बजटिंग। तो इस तरीके से ना सारे के सारे चैप्टर्स के मैंने एक तो ये मिलेगा आपको पूरा का पूरा। और मैं कुछ बच्चे कहेंगे सर जो यूट्यूब पे देख रहे हैं मुझे भी प्रोवाइड, मैं आपको प्रोवाइड भी करवा दूं तो आप इसका बेनिफिट नहीं ले पाएंगे। रीजन बीइंग क्योंकि यूट्यूब पे पूरी पूरी क्लासेस डल रही है, उसके अंदर इस तरीके से कट लगाना, इस तरीके से स्टार लगाना, इस तरीके से मैनेजमेंट करना हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। हाँ, ये सेम थिंग हम एप्लीकेशन पे कर पाते हैं, ठीक है। तो चलिए आइए सर, हमारा कम टू द पॉइंट। तो मैं वही कह रहा था, जैसे कि इसमें फाइव आवर बोल रहा था मैं, तो फाइव टू सिक्स आवर है, इसमें थ्री आवर था। वैल्यू ऑफ फर्म में भी आपका टू आवर्स था लगभग लगभग। डिविडेंड पॉलिसी देखिए आपका ये टू पॉइंट थ्री आवर्स में हो गया था, यानी ढाई घंटे में पूरा का पूरा चैप्टर हो गया था खत्म। ये वर्किंग कैपिटल भी टू पॉइंट फाइव आवर्स में पूरा चैप्टर खत्म करा है। ऑपरेटिंग साइकिल टू आवर्स में पूरा खत्म करा है। Receivable management two point three hour approx, मुझे याद भी नहीं है, ये पांच घंटे में लग गए थे, ये दो घंटे के आसपास लगे थे। तो अगर आप काउंट करेंगे ना, जैसे मान के चलिए पूरे तीस घंटे कैसे होंगे सर, देखिए ढाई घंटे और दस, कैपिटल बजटिंग में मैंने ज्यादा टाइम लिया है, तो ढाई घंटे बारह, बारह पांच सत्रह, सत्रह और चार इक्कीस, इक्कीस और तीन, इक्कीस और तीन कितने हो गए हमारे सर, चौबीस, चौबीस दो, छब्बीस, छब्बीस अट्ठाईस, अट्ठाईस दो तीस और कुछ पांच सात घंटे और, मतलब कि पैंतीस से छत्तीस मिनट। और ये मैं वो बोल रहा हूं, आप बोलेंगे सर ये तो आप गलत बता रहे हो, थंबनेल तो गलत हो गई आपकी, यहाँ तो पैंतीस घंटे बन रहे हैं। बिल्कुल सही बात, पैंतीस घंटे बन रहे हैं, लेकिन ये विदाउट स्टार के साथ है। अब जिन वीडियो पे स्टार लगा है, जैसे मैं अगर आपके बात करूं कि जैसे मैंने कहा कि सर देखो नंबर ऑफ आवर अभी रिड्यूस होंगे, कैसे होंगे सर, जैसे इस चैप्टर में देखो इसके ऊपर स्टार नहीं लगा, जैसे कॉस्ट ऑफ टेन ईयर के अंदर क्वेश्चन नंबर थ्री है, स्टार नहीं लगा हुआ, या फिर इस वीडियो में पंद्रह मिनट में स्टार नहीं लगा हुआ, तो मैं स्टार के साथ इस वीडियो में स्टार नहीं लगा हुआ, इस वीडियो में स्टार नहीं, स्टार नहीं लगा हुआ मतलब सिमिलर टाइप के क्वेश्चन है सर, ये तो खुद प्रैक्टिस करिएगा दो मिनट में आप, है ना। फिर भी आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो आपको दिक्कत होगी, तो उसके लिए हमने कोशिश करी है कि आपको वो वीडियो ही बना के दे दिया जाए ताकि आपको डाउट आए ही ना उसके अंदर। और बाकी हमने तीन लोगों की प्रॉपर टीम financial management के लिए बैठाई हुई है कि वो डाउट सॉल्विंग करें, और वो भी मैं मान के चलूं कि बहुत इजी तरीके से आपका हो जाएगा। तो ये सारे के सारे चैप्टर, एक चैप्टर रिकॉर्ड नहीं है, आप सोचेंगे सर एक ही रिकॉर्ड करके बात कर रहे हो आप, तो बाकी के तो चैप्टर दिखाई नहीं। देखो लीवरेज हो गया, कॉस्ट ऑफ कैपिटल हो गया, ईवीआईटी में सत्रह वीडियो, वैल्यू ऑफ फर्म में सोलह। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर सोलह वीडियो वैल्यू ऑफ फर्म में, साहब ये भी तो देखिए आप सोलह वीडियो की अगर हम बात कर रहे हैं तो पहली क्लास को अगर देखें तो देखिए सत्ताईस मिनट, सोलह मिनट, चार मिनट, पंद्रह मिनट, इतने छोटे छोटे। दूसरी खास बात, आपको नोटिंग बिल्कुल बाद में करना है, पहले आपने पूरे अच्छे से पढ़ लेना है, फिर नोटिंग बाद में करना है। यहाँ पे आप देखिएगा तो ये जो भी क्लास में करवाया गया है वन क्लास में, वो जो मैं बोर्ड पे कर रहा हूं ना वो सारी के सारे नोट्स मैं दे रहा हूं, सो दैट आप पूरा फोकस करके पढ़ पाओ उस पे। और यहाँ पे सारा का सारा अप्रोचेस देखो जो मैं कर रहा हूं, आपका मेन मुद्दा रहेगा कि आपने फोकस करना है, पूरे के पूरे बुक के क्वेश्चंस वगैरह सारी चीजें कराए गए हैं। ठीक है सर। इसके बाद सर टाइमिंग हो गया। अब मुद्दे की बात करें, आप इसे ना पॉज करके नोट कर लीजिएगा, मैं इसे इरेज करके पहले कौन सा चैप्टर पिक करना है मैं उसकी बात करता हूं, क्योंकि अगर आपने गलत अप्रोच फॉलो कर लिया तो 30 घंटे में कंप्लीट नहीं होंगे, शायद आपका financial management मन ना लगे इसको करने में। तो इसे मैं मिटा देता हूं, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और फिर इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है ना। ये मैंने तो कुछ हावर डिस्कस किए थे, अब मैं ये डिस्कस कर लेता हूं नंबर वन पे कौन से चैप्टर करने चाहिए। सर सबसे पहले नंबर वन पे आप इस चैप्टर को करें। देखिए मैं नंबर डालता जा रहा हूं, उसी के हिसाब से लेके चलना है। नंबर टू पे आप इस चैप्टर को करिएगा, ठीक है। नंबर थ्री पे आप इस चैप्टर को करिएगा। नंबर फोर को आप इस चैप्टर को करिएगा। हालांकि ये वाली जो यूनिट है ना, ये थोड़ी सी ज्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट माना जाता है थ्री। इसके अंदर 20 नंबर तक के सवाल पूछे जाते हैं, जो du कहता है कि हम 20 नंबर के सवाल पूछेंगे। लेकिन मैंने अक्सर नोटिस किया है जो du का पैरामीटर है उसमें से कई बार एक दो नंबर का ऊपर हेरफेर हो जाता है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल जो लिख दिया वही है, ठीक है। इसके बाद सीधा आप नंबर पांच पे ये करिएगा, डिविडेंड पॉलिसी। पास होने के लिए तो सिर्फ यूनिट थ्री और फोर जिस बच्चे ने कर लिया पास हो गया। मैं आज ये वीडियो आपके पास होने के लिए नहीं लाया, मैं ये वीडियो लाया हूं आपके आउटस्टैंडिंग मार्क्स लाने के लिए, आपको समझाने के लिए, ठीक है ना। इसके साथ साथ अब इसके बाद नंबर फाइव के बाद नंबर सिक्स पे आप ऑपरेटिंग साइकिल कर लीजिए, नंबर एट पे आप वर्किंग कैपिटल कर लीजिए, नंबर नाइन पे आप रिसीवेबल मैनेजमेंट कर लीजिए, नंबर टेन पे आप ये करिएगा, नंबर इलेवन पे आपको ये चैप्टर करना है, फिर इसके बाद नंबर ट्वेल्व पे ये, और लास्ट चैप्टर जो है नंबर थर्टीन पे आपने ये चैप्टर करना है, ठीक है ना। थ्योरी का जो चैप्टर है, मेरे साइड नंबर कोई मिसिंग है क्या? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, शायद एक नंबर मिसिंग मैंने कर दिया। ग्यारह के बाद बारह नंबर मैंने किसी को अलॉट नहीं किया। ये रहा बारह तेरह, एक मिनट, एक दो तीन चार पाँच छः, सेवन नंबर नहीं दिया मैंने, तो आप उसको देख लीजिएगा, जिसको मैंने एट दे दिया है वो सेवन पे है, ठीक है ना, वो कर लीजिएगा। लास्ट में हम थ्योरी पढ़ेंगे। सर क्या आपने सिलेबस में थ्योरी नहीं कराया? बिल्कुल थ्योरी भी कराया हुआ है, पूरा का पूरा थ्योरी। और दूसरी बात देखिए, क्वेश्चंस करने का क्या तरीका होना चाहिए वो देखिए। सबसे पहले आप बुक करेंगे, आपका बुक मैं मान के चलता हूं कि आपके बुक जो है वो मैं थर्टी आवर में कंप्लीट करवा रहा हूं बुक्स को, ठीक है ना। इसके बाद प्लस आपने प्रैक्टिस के लिए टेन ईयर का क्वेश्चन करिए, प्रैक्टिस के लिए टेन ईयर का आप क्वेश्चंस कर सकते हैं। टेन ईयर भी नियर बाय शॉप में मिल जाएगा। और बुक प्लीज एक चीज, दो प्रॉमिस, एक प्रॉमिस आपको एक घंटा मुझे देना है, दूसरा बुक जरूर खरीद ले। चार सौ पाँच सौ रुपए के इन्वेस्टमेंट है, लेकिन एक अच्छा मार्क्स जब आएगा ना आपका, और ये चीजें आपके आगे फर्दर लाइफ में काम आने वाला है, मैं इसलिए सिर्फ आपको फोर्स कर रहा हूं, ऐसा नहीं कि आपके काम नहीं आएगा ये, ठीक है ना। अब मैं <clears throat> एक चीज और दिखाऊं आपको, आप ध्यान से देखिए, एक चीज और मैं दिखाना चाहता हूं। देखिए ये सिर्फ और सिर्फ बुक के वीडियो नहीं बनाए मैंने, साथ के साथ आप बाहर जब हम आते हैं, आज ये वीडियो पूरा फाइनल होके अपलोड हो जाएगा सभी के कोर्स में जो बच्चे एग्जिस्टिंग हैं। देखिए कॉन्टैक्ट नंबर भी गिवन होता है, सारी चीजें हैं, हाउ टू स्टडी। अब देखिए इंटरनल के लिए दिया हुआ, अब देखिए शिवदास के टेन ईयर के क्वेश्चंस, अब जितने भी चैप्टर्स हैं इसको भी अरेंज करके सारे टेन ईयर के क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। तो पहली बात, जैसे ही आप प्रैक्टिस करने बैठे बुक के हो गए, हो सकता है सर लास्ट ईयर के एग्जाम में कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन आ जाए और आपको समझ में ना आए वो क्वेश्चन, तो ऐसे सिचुएशन में आपको उसकी भी वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। प्लस मैं क्लासेस आपके साथ हूं टिल एग्जाम तक, टिल एग्जाम तक सर वीडियो तो है, और मैं एम डब्ल्यू एम डब्ल्यू एफ में सेवन टू नाइन आपके साथ मैं लाइव क्लास में रहूंगा ही रहूंगा, ठीक है ना। तो अब आपको मैंने सारी चीजें बता दी इन डिटेल कि क्या-क्या फीचर्स अवेलेबल है। अभी देखिए जो बच्चा स्टार्टिंग से यूट्यूब पे पढ़ रहा था, तो मेरे लिए ना यूट्यूब पे एक चैलेंज है, और उस चैलेंज को क्या है कि एग्जाम जो है ना, मेरे पास चार दिन बच्चों के पेपर हैं। अगर मैं बताऊं, एग्जाम की बात करता हूं, तो मेरे पास बच्चों के पेपर देखिए कब कब पढ़ रहे हैं, <clears throat> क्योंकि financial management अब देखिए semester 3 के पास है, और थ्री के अंदर कितनी चीजें हो गई आप देखते जाइएगा, थ्री में कितनी चीजें हो गई। आपका प्रोग्राम हो गया sol, प्रोग्राम हो गया आपका आपका regular, प्रोग्राम हो गया आपका एनसी वेब, इसके बाद आपका हो गया sol, ये हो गया। इसके बाद ऑनर्स हो गया, ऑनर्स में हो गया regular और ऑनर्स में हो गया आपका sol। तो आप देखिए कितने क्वेश्चंस हो गए, एक दो तीन चार पांच। तो semester 3 के अंदर कहने को एक पेपर है, लेकिन मुझे पांच क्वेश्चंस पेपर सॉल्व करने हैं एग्जाम के टाइम पे, तो उसमें टाइम टेकिंग होगा। तो इसके हिसाब से देखिए सबसे पहला पेपर जो पढ़ रहा है ना, semester 3 और 5 का एक साथ ही पेपर है। sol वाले 5 में सिर्फ sol वाले हैं, इनका ना 31 दिसंबर को है। मैं ऑनर्स की बात कर रहा हूं, 31 दिसंबर को पेपर है। किसका है सर? sol का पांचवें सेमेस्टर का, 3 का regular का, ठीक है ना। अभी sol 3 की बात नहीं कर रहे। एफएम का पेपर एक ये डेट पे आ गया मेरे लिए समस्या। जैसे ही मैं 21 दिसंबर को फ्री होऊंगा, फिर 26 दिसंबर को आ गया। किस किस के लिए आ गया? 3 और 5 regular, ये प्रोग्राम का पेपर है सर। और एनसी वेब sol सबका एक ही दिन दे दिया, 26 तारीख को, 3 का भी 5 का। अब bcom ऑनर्स का जो sol का बच्चा है उसका सिर्फ 14 जनवरी तक दिया। तो मान लेते हैं कि मेरा पर्पस है कि मैं सारा का सारा 21 दिसंबर तक सारी चीजें मैं जल्दी जल्दी करा देता हूं। फिर जब मैं जल्दी जल्दी सारी चीजें करा दूंगा तो फिर जो बच्चा 26 दिसंबर वाला है, जो बच्चा 14 जनवरी वाला है, उससे तो डिस्कनेक्ट हो गए हैं। तो इसलिए मैं पूरा का पूरा सिलेबस भी कराऊंगा और साथ के साथ मैं चाहे पेपर इस दिन हो, चाहे पेपर इस दिन हो, चाहे पेपर इस दिन हो, मैं आपके साथ इस दिन तक बना रहूंगा पेपर में। अब जैसे जैसे जिसका एग्जाम होता जाएगा वो वीडियो नहीं देखेगा। जैसे मान लेते हैं कि 26 वालों का पेपर हो गया, मैं 27 को क्लास ले रहा हूं, तो 27 को इनके लिए जरूरत हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये पूरा का पूरा प्लान है। बाकी YouTube पे वीडियो देखिए धीरे धीरे आ ही रही है क्लासेस में, क्योंकि एक दिन में देखो काफी, आप थोड़ी सी प्रॉब्लम समझिएगा। मैंने फोकस किया है कि मैं डाउट सॉल्विंग पे ज्यादा फोकस करूं बच्चों के, जो मेरा प्रायोरिटी है बच्चों के डाउट्स हैं, क्योंकि मेरे एक, मैं एक बार पढ़ा रहा हूं, मेरे से अगर कई स्टूडेंट जुड़े हुए हैं तो उनका एक बच्चे का डाउट शायद वही पेपर में आ जाए उसके ऊपर। तो अभी जो है ना हमारा जो एडिटिंग का काम करता है उसके पास बहुत सारे वीडियोस हो गए। कौन कौन से वीडियोस आ रहे हैं आप चेक करिएगा। मैं इनकम टैक्स पे भी लेके आऊंगा अभी, इनकम टैक्स की वीडियो हो गई, मैनेजमेंट अकाउंट की वीडियो हो गई, इकोनॉमिक्स की वीडियो हो गई, आपका एफएम का वीडियो हो गया, इसके बाद <clears throat> बिजनेस स्टैट्स का वीडियो हो गया, बिजनेस मैथ्स का वीडियो हो गया। इतने सारे वीडियोस हो चुके हैं यहाँ पे, इतने सारे, और ये डेली डलने हैं सर। डेली डलने के चक्कर में बताइए 1 2 3 4 5 6 वीडियोस, 6 वीडियोस को चेक करना, किसी में आवाज है किसी में नहीं है। साथ के साथ उसके अंदर फिर एडिटिंग करना, कितना पोर्शन बच्चों को मतलब कि जाएगा, क्योंकि डाउट वाले सेशन में मैं ये नहीं चाहता यूट्यूब पे सिर्फ मैं पढ़ाने वाले पॉइंट्स डालूं। कई बार हमारी वीडियो दो दो ढाई ढाई घंटे की होती है, उसमें डाउट चल रहा होता है जिसमें आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो बच्चों के पर्सनल डाउट्स हो गए कि सर ये वाला पॉइंट मैंने कर तो लिया, समझ में नहीं आया, उसमें बेनिफिट तो वो काटने में, तो इसमें काफी टाइम जाता है। तो हम कितनी भी कोशिश कर लेना तो एक दिन के अंदर एक वीडियो हम मुश्किल से डाल पाते हैं हर सब्जेक्ट का। पीओएम की वीडियो मैं डाल ही नहीं रहा, प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग की, <clears throat> क्योंकि मैं देखता हूं ना कई बार मुझे बड़ा दुख होता है कि कई बार बच्चों का ना इतना अच्छा मुझे रिस्पॉन्स मिल नहीं रहा यूट्यूब पे जितना मुझे मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि मिलना चाहिए। दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर इतने सारे स्टूडेंट होते हैं, लगभग लगभग एक लाख के आसपास तो बच्चे होते ही होते हैं, लेकिन हमारे सब्सक्राइबर बेस भी देखोगे कम है, वॉच बेस भी देखोगे कम है, तो कहीं ना कहीं बहुत बच्चों को पता नहीं है, और बहुत बच्चों को नहीं पता तो हमारे जो प्रेजेंट स्टूडेंट हैं वो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो उनका एक तरीके से हमारे लिए कितना डेडिकेटेड है ये देखना पड़ेगा कि कितने दोस्तों को कहते हैं कि आप ऐसे करके पढ़ सकते हो। तो एक मोटिवेशन का जो देखा जाए ना, मैं काफी टाइम हो गए तीन साल, मैं सोच रहा हूँ कि पचास हजार के आसपास सब्सक्राइबर हो जाए तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा और एक सेलिब्रेशन करेंगे, लेकिन मुझे नहीं दिख रहा। मेरा टारगेट था कि इस महीने में कंप्लीट, इस साल कंप्लीट हो जाएगा, जनवरी में कुछ नया करेंगे हम, लेकिन मुझे नहीं दिख रहा। वो कह लो अपने बच्चों की मर्जी, लैक ऑफ कुछ भी कह सकते हो उस बेस पे। तो मैं सारी की सारी आपको बताऊं तो एमडब्ल्यू, तो यूट्यूब पे मैं वीडियो डेफिनेटली डाल रहा हूं, तो डालना पॉसिबल इतना ज्यादा नहीं हो पा रहा है, इस बात का ध्यान रखिएगा। काफी बच्चे नाराज हो जाते हैं, बोलते हैं regular वीडियो डालिए, ये डालिए। मैं कोशिश पूरी कर रहा हूं आपके लिए regular, और जो बच्चा पहले पढ़ रहा था पढ़िए आप, और मान लेते हैं कि क्योंकि जो ऑफलाइन कोचिंग होता है उसमें सारे क्वेश्चंस नहीं होते हैं, उसके बाउंडेशन भी है, उन्होंने कराया टॉपिक कर लिया, ठीक है, निकला नहीं निकला। उन जो बच्चे ऑफलाइन पढ़ रहे हैं उनके लिए भी बेनिफिशियल रहने वाली है ये क्लास। मैंने इसलिए करा, अभी दिवाली का टाइम चल रहा है, दिवाली का, ठीक है ना, तो बोल रहे थे सर कुछ ऐसा करो, बच्चों के पास सिर्फ और सिर्फ मैक्सिमम 45 डेज बचे हैं और 45 डेज में आप कैसे कराओगे। तो मैंने कहा कि एक काम करते हैं, बच्चों के लिए फ्लैट सभी कोर्सेज को 299 का कर देते हैं। तो जो बच्चा कोर्स में एनरोल होके फटाफट करना चाहे, देखिए फिर से अगेन वही बात कहूंगा कि 299 बहुत छोटा अमाउंट है और 299 बहुत बड़ा अमाउंट है। तो ये दोनों बातें मैं कह रहा हूं कि क्योंकि पैसे किसके लिए क्या इंपॉर्टेंस है, जैसे मेटेरियलिटी प्रिंसिपल अकाउंट्स में पढ़ा ना, वैसे ही सेम मैं कहता हूं किसके लिए क्या इंपॉर्टेंस है उसके हम सोच नहीं सकते।
बाकी मेरी कोशिश है कि मैं मिनिमम से मिनिमम में और बेस्ट से बेस्ट और ऐसा इकोसिस्टम दूं कि बच्चा खुश रहे, ठीक है। तो होपफुली आपको सारी चीजें समझ में आया होगा कि किस तरीके से मैंने कोई भी कोर्स, एनी कोर्स लेना चाहता है बच्चा, एनी कोर्स लेना चाहता है, वो कोई भी कोर्स लेना चाहता है, 299 का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डिस्क्रिप्शन में सारी चीजें मैं डाल रहा हूँ। वीडियो डेफिनेटली लंबी हो गई है, आप ध्यान रखिएगा। मैं अपने लाइफ की बात करूँ ना, कॉलेज में मेरे टाइम पे क्या हुआ था मेरे साथ कि मैंने पहले हमारा ना साल में एक बार पेपर हुआ करता था एनुअल मोड का। तो एनुअल मोड होता तो पहले तो छह महीने हम पढ़ते ही नहीं थे, हमारा रिजल्ट भी छह महीने बाद आता था। पहले छह महीने हम पढ़ते ही नहीं थे। मई जून में पेपर हुआ तो हम नवंबर से पढ़ना चालू करते थे। नवंबर में भी लगता था कि यार अभी तो जून में पेपर होगा, बहुत टाइम पड़ा हुआ है, दिसंबर छह सात महीने है। फिर दिसंबर में सोचते थे अरे पांच महीने में कर लेंगे। फिर हम जनवरी में सोचते थे अरे मैं तो तीन महीने में कर लूंगा। फिर मार्च में मैं, मार्च भी आता था तो एक महीने है ना, तीस ही घंटे पढ़ूंगा लगातार दिन में, मैं जो पढ़ूंगा पांच छह पांच छह घंटे पढ़ के करूंगा, सबको खत्म कर दूंगा। फिर दस दिन बचते हैं, फिर यार दस दिन है, अब मैं बारह बारह घंटे पढ़ूंगा, कहीं नहीं जाऊंगा, किसी से बात नहीं करूंगा, पढ़ूंगा। फिर बचते हैं एग्जाम से एक दिन पहले, यार अगली बार से अच्छे से पढ़ूंगा। तो ये ह्यूमन नेचर है। अगर आपने इसके ऊपर कंट्रोल कर लिया तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स परफॉर्म करने से कोई नहीं रोक सकता। और ये सब्जेक्ट्स ना आप bcom के लेके मत पढ़िए कि ये bcom के अंदर है। मैं आपको इसलिए बोलता हूँ सब्जेक्ट्स को पढ़ने के लिए कि आपके फ्यूचर में आगे काम आएगा, वेदर सीए हो, सीएस हो, सीएमए हो। मान लेते हैं बहुत सारे बच्चे अभी सीए कर रहे हैं, लेकिन कल बहुत सारे बच्चे सीए नहीं भी कर रहे हैं, लेकिन जो बच्चे नहीं कर रहे हैं सीए, वो डायरेक्ट सीए इंटर के अंदर एडमिशन ले ले, डायरेक्ट उनका मन बन जाए कि सर हम ना सीए करना चाह रहे हैं। तो जो बच्चा इस तरीके से मन बनता है कि सर हम सीए करना चाह रहे हैं, तो सबसे बड़ी चीज वो अगर सिलेबस सारा स्ट्रांग होगा तो वो आगे कर पाएगा, मेरा ये कहना है, ठीक है ना। तो होपफुली आपको सारी चीजें मैंने समझाया कि तीस घंटे में कैसे होगा और कौन सा चैप्टर पहले करना चाहिए, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो चलिए इसी तरीके से मैं यूट्यूब पे रेगुलर वीडियो डालता रहूंगा, लेकिन पेपर सिचुएशन में अगर बच्चा बोलता है सर मेरा पेपर इक्कीस तारीख को है, क्या इक्कीस तारीख तक सिलेबस हमारा सारा का सारा कंप्लीट हो जाएगा? तो मेरी पूरी कोशिश रहेगी, मैं आपको इस बात पे श्योरिटी नहीं दूंगा कि पूरा सिलेबस यूट्यूब पे डल जाएगा। डालूंगा जरूर मैं यूट्यूब पे, लेकिन वो मैंने बताया आपको कि कट करने में जो प्रोसेस में टाइम लगता है उसी के हिसाब से रहेगा, ठीक है ना। बाकी मैंने कोर्स का भी बता ही दिया, तो मैंने वो प्राइस दिया है बच्चों को जिसमें सारे बेनिफिट्स अवेलेबल हैं, आपको सारी चीजें अवेलेबल है, आपको पूरा चार्ट मिल जाएगा, डाउट सेशन रहेंगे, सारी चीजें। हाँ, डाउट सेशन के लिए टाइमिंग हमने दस से छह का रखा हुआ है, लेकिन एग्जाम टाइम पे ट्वेंटी फोर करने वाला हूं मैं आप लोगों के लिए, ठीक है।
तो होपफुली आपको अच्छी लगी होगी वीडियो। जैसा मैंने कहा सब्सक्राइब, तो चैनल को भाई सब्सक्राइब भी कर लो, कोई पैसे नहीं देने सब्सक्राइब के, लाइक भी कर दो। इस वीडियो का एक टारगेट रख लेते हैं, कई बार मैं देखता हूँ ना यूट्यूब पे करते हैं, उसी तरीके से मैं सोच रहा हूँ टारगेट रखते हैं। इस वीडियो पे हम थाउजेंड लाइक का टारगेट रखते हैं। कितने लाइक होने चाहिए? थाउजेंड। जैसे ही थाउजेंड लाइक होगा इस वीडियो पे, आपके लिए इसी तरीके से मैं प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग की वीडियो लेके आऊंगा, ठीक है ना, प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग की वीडियो। तो चलिए मिलते हैं। आपका बहुत बहुत थैंक यू सो मच बने रहने के लिए। और मैं ये नहीं कह रहा कि आप मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं कर रहे, बहुत बच्चों का प्यार मिल रहा है, लेकिन एक होता है ना कि ज़्यादा एक होती है कि भूख, वो चीज़ें मेरी कहीं ना कहीं लगती है कई बार बढ़ती जा रही है, तो बस उसी को मैंने एक्सप्लेन किया। हाँ, तो एक चीज़ रह गई बताने के लिए कि जो मैं ये बैच लेके आया हूँ ना, स्पेशली उन बच्चों के लिए लेके आया हूँ, तो बैच का नाम होगा हमारा एग्जाम ओरिएंटेड, मतलब फुल्ली एग्जाम ओरिएंटेड बैच होगा ये जो 299 का है आपको मिलेगा। सारे बैचेस क्लोज हो चुके हैं almost, fast track normal exam oriented batch है, आपको मिल जाएगा जो कि 299 का है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।